नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का Indian Flying के इस वक्त की नई अपडेट में। आज के इस वीडियो में आप सभी लोगों के साथ शेयर करने वाले हैं कि एयरलाइंस और ट्रैवल से कौन-कौन सी बड़ी अपडेट निकलकर सामने आ रही है। पहली बड़ी खबर की जानकारी यहां पर इंटरनेशनल फ्लाइटों को लेकर सामने आ रही है। मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन की तरफ से एक बड़ी जानकारी शेयर की गई है, जहां पर उन्होंने बताया है कि अब नॉर्थ ईस्ट स्टेट जैसे कि आसाम और मणिपुर, इन सभी राज्यों से भी अब इंटरनेशनल फ़्लाइटों को चालू किया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर जो खबर सामने आ रही है उसके अनुसार बताया जा रहा है कि गुवाहाटी International Airport, इसके साथ साथ मणिपुर के एयरपोर्ट से अब इंटरनेशनल फ़्लाइटों को चालू किया जाएगा और इन एयरपोर्ट से बैंकॉक, ढाका, काठमांडू, इन सभी लोकेशंस को कनेक्ट किया जाएगा। मौजूदा समय में नॉर्थ ईस्ट राज्यों के लिए कोलकाता एयरपोर्ट ही एकमात्र साधन है, लेकिन यहाँ पर मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन का कहना है कि अब वो बहुत ही जल्दी गुवाहाटी एयरपोर्ट और इसके अलावा मणिपुर एयरपोर्ट से भी अब इंटरनेशनल फ़्लाइटों को चालू करने जा रहे हैं। फ्रेंड्स, अगली अपडेट यहाँ पर भारत में नए कोरोना वायरस वेरिएंट को लेकर जान लेते हैं। आपको बता दें कि महाराष्ट्र और गुजरात, इन दो राज्यों से नए कोरोना वायरस वेरिएंट के केसेस रिपोर्ट होने के बाद यहाँ पर कई मीडिया सूत्रों से ऐसी जानकारी सामने आ रही थी कि भारत में नया वेरिएंट जो है फैल सकता है, लेकिन आपको बता दें कि केंद्र सरकार की तरफ से इसके ऊपर कोई भी कंफर्मेशन नहीं दी गई है कि क्या भारत में सच में नया कोरोना वायरस वेरिएंट आया है या फिर नहीं। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर डरने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। अभी तक इसके ऊपर कोई भी कंफर्म जानकारी नहीं आ पाई है कि भारत में नया कोरोना वायरस वेरिएंट आया है या फिर नहीं आया है। बात करें यहाँ पर इस समय भारत में डेली बेसिस पर कितने कोरोना वायरस के केसेस रिपोर्ट हो रहे हैं। सो इस समय डेली बेसिस पर तकरीबन 700 से 800 डेली कोरोना वायरस के केसेस भारत में रिपोर्ट किए जा रहे हैं। फ्रेंड्स, एक और बड़ी अपडेट यहाँ पर Delhi Airport को लेकर भी जान लेते हैं। आपको बता दें कि Delhi Airport को यहाँ पर दुनिया के टॉप थ्री एयरपोर्ट की लिस्ट में शामिल किया गया है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर पैसेंजर्स कैपेसिटी के मामले में Delhi Airport जो है इस समय दुनिया के टॉप थ्री एयरपोर्ट की लिस्ट में शामिल हो चुका है। आपको बता दें कि कोरोना वायरस ख़त्म होने के बाद भारत सरकार ने जब से नॉर्मल बेसिस पर इंटरनेशनल फ़्लाइटों को चालू किया हुआ है, उसके बाद से ही दुनिया के दूसरे देशों के लोग भारत में ट्रैवल करना शुरू कर चुके हैं और यही एक बड़ा कारण है कि Delhi Airport से अब काफ़ी बड़ी संख्या में इंटरनेशनल फ़्लाइटों को ऑपरेट किया जा रहा है, जिस कारण से यहाँ पर पैसेंजर्स कैपेसिटी बढ़ चुकी है और Delhi Airport जो है दुनिया के टॉप थ्री एयरपोर्ट की लिस्ट में शामिल हो गया है। एक और बड़ी खबर यहाँ पर हैदराबाद एयरपोर्ट को लेकर भी सामने आ रही है। यहाँ पर जो खबर सामने आ रही है उसके अनुसार अब हैदराबाद एयरपोर्ट से भी काफ़ी बड़ी संख्या में फ़्लाइटें ऑपरेट हो रही है। यहाँ पर जो डेटा सामने आया है उसके अनुसार बताया गया है कि इस एयरपोर्ट पर अब जो ट्रैफिक है वो 26% से बढ़ गया है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर हैदराबाद एयरपोर्ट जो कि एक International Airport है, वहाँ से काफ़ी बड़ी संख्या में अब इंटरनेशनल फ़्लाइटें, इसके साथ साथ डोमेस्टिक फ़्लाइटें ऑपरेट की जा रही है।
फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं और अगली खबर यहाँ पर यूएई से सामने रही है। यूएई की गवर्नमेंट की तरफ से एक बड़ी अनाउंसमेंट की गई है, जहाँ पर यूएई की गवर्नमेंट अब एमिरेट आईडी इशू करेगी ऐसे सभी लोगों के लिए जो लोग भी यूएई में रेजिडेंस वीज़ा पर ट्रैवल करने वाले हैं। इससे पहले जो लोग भी यूएई में ट्रैवल कर रहे थे उनको एक स्टिकर दिया जाता था और वो प्रूफ करता था कि वो सभी लोग रेजिडेंट वीज़ा पर यूएई में ट्रैवल कर रहे हैं। लेकिन अब यहाँ पर उस स्टिकर को रिप्लेस करके एमिरेट आईडी सभी लोगों को इशू की जा रही है। आपको बता दें कि ये जो नियम है, ये नियम बीते कल यानी कि 11 अप्रैल से लागू हो चुका है। फ्रेंड्स, अगली और आखिरी अपडेट यहाँ पर उन सभी लोगों को लेकर जान लेते हैं जो लोग भी इंटरनेशनल फ़्लाइटों से भारत में ट्रैवल करके आ रहे हैं। वैसे तो इसके बारे में हमने पहले भी अपडेट किया हुआ है, लेकिन कई सारे लोगों को अभी भी डाउट है। तो फ्रेंड्स, आपको बताना चाहेंगे कि भारत सरकार के द्वारा जारी किए गए नए नियमों के आधार पर यदि आप फुली वैक्सीनेटेड हैं तो अब आप बिना कोरोना वायरस टेस्ट कराए ही भारत में ट्रैवल करके आ सकते हैं। आपको केवल अपने वैक्सीन का प्रूफ सबमिट करना है कि आपने डब्ल्यू एच ओ के द्वारा ऑथराइज वैक्सीन लगवा रखी है, और यदि आप वैक्सीन का प्रूफ लेकर भारत में ट्रैवल करके आते हैं तो भारत में आने के बाद भी आपका कोरोना वायरस का टेस्ट नहीं किया जाएगा। आपको बता दें कि भारत सरकार ने ये नियम जो है मार्च महीने से ही लागू किया हुआ है। मार्च महीने के बाद से जो लोग भी ट्रैवल करके आ रहे हैं उन सभी लोगों को केवल एयर सुविधा पोर्टल पर जाकर अपनी डिटेल सबमिट करनी पड़ती है और उसके बाद वो भारत में आसानी से ट्रैवल करके आ सकते हैं। सो फ्रेंड्स, ये थी आज की एयरलाइंस और ट्रैवल से जुड़ी हुई कुछ बेहद ज़रूरी और काम की अपडेट। ऐसी और खबरों को रेगुलर बेसिस पर जानने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट समय पर मिलती रहे।